So I am very sure कि आप सब लोगों को इस वीडियो को बहुत ज्यादा इंतजार होगा कि आपको एक ऐसी investing की स्ट्रैटेजी मिलने वाली है जिससे आपका लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो हमेशा आपको हरा दिखेगा। अब ये स्ट्रैटेजी मैं खुद यूज करता हूं और मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि मैं आपको एक ही वीडियो में दो स्ट्रैटेजीज दूंगा investing की, एक वो जो मैं खुद यूज करता हूं और इनफैक्ट मैं आज आपको उसे यूज करके भी दिखाऊंगा, और दूसरी स्ट्रैटेजी जिसे आप सब लोग अप्लाई कर सकते हो। So what is that investing strategy? मैं इसे बेस्ट investing स्ट्रैटेजी बोलता हूं क्योंकि मेरे लिए अभी तक इसने बेस्ट परफॉर्मेंस दी है। हो सकता है आप लोगों को भी ये स्ट्रैटेजी बहुत अच्छी लगे, बट अगेन कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये वो स्ट्रैटेजी है जो मैं खुद यूज करता हूं। अगर आपको अच्छी लगे तो आप अपने लिए यूज कर सकते हो, अगर आपको अच्छी नहीं लगे तो आप चाहे तो यूज मत कीजिए। बट अगर आप ETFs की तरफ अग्रसर हैं, आप उसमें investment करना चाहते हो तो इसे समझ जरूर लीजिए। इस स्ट्रैटेजी में हम करने के वाले हैं, कंसेप्ट को पहले समझ लेना वरना लॉस कर लोगे। आधी अधूरी वीडियो देख के मत जाना, पूरी देखना। तो पॉइंट क्या है कि हम करने वाले हैं एवरेजिंग। अब एवरेजिंग आपने सुना तो होगा कि कई लोग एवरेजिंग करते हैं, खासकर लोग वो ट्रेडिंग में एवरेजिंग करते हैं। हम investing में एवरेजिंग करने वाले हैं, बट एवरेजिंग आपको दोनों तरीके के लोग मिलेंगे। कुछ लोग कहेंगे एवरेजिंग अच्छी होती है, कुछ लोग बोलेंगे एवरेजिंग से बेकार कुछ नहीं है। एक्चुअल में मैं आपको बता देता हूँ, एवरेजिंग से बेकार कुछ नहीं है। एवरेजिंग का मतलब क्या होता है? एवरेजिंग का मतलब ये होता है कि आपने किसी stock के अंदर, अभी हम stock की बात कर रहे हैं जबकि हम stock में investment नहीं करने वाले, बट मान लेते हैं आपने किसी stock में investment करी जब वो सौ रुपए का था और आपको लग रहा था कि ये बढ़ेगा, बट वो बढ़ा नहीं, वो गिर गया, वो आ गया नब्बे का। तो आपने यहां पर मान लीजिए एक लाख रुपए की investment करी थी, अब वो नब्बे पे आ गया, आपने एक लाख की फिर कर दी एग्जाम्पल के लिए। तो अगर वो ऊपर गया, सौ पे आ गया तो आपका प्रॉफिट हो सकता है, पर अगर ये नब्बे से गिर गया सत्तर तो आप क्या करोगे? लोग यहां पर भी एवरेजिंग कर देते हैं, मान लेते हैं वो एक लाख की investment और कर देते हैं, और इससे बुरी स्ट्रैटेजी कुछ है नहीं मार्केट में। क्यों नहीं है? क्योंकि एक stock कितना भी गिर सकता है, वो गिरते गिरते आपके पैसे को जीरो भी कर सकता है, ऑलमोस्ट जीरो। तो मैं हर बार आपको कुछ पॉपुलर stocks का नाम बताता हूं जिन्हें आप जाके खुद स्टडी कर सकते हो। मार्केट में से बहुत सारे शेयर्स है, पेनी stocks की तो लिस्ट लगी हुई है, बट एक stock जिसे हमने अपने सामने चार सौ से गिरते हुए देखा और लगभग पांच छह रुपए तक वो गिर गया, वो था येस बैंक। तो एक stock का एग्जांपल है, इतना बड़ा बैंक चार सौ रुपए का stock ऑलमोस्ट पांच छह रुपए तक गिर गया था एक टाइम में। दूसरा एग्जांपल ले लो आप, वोडाफोन आइडिया। अब अगर इन stocks के अंदर किसी ने एवरेजिंग करी होगी तो वो मर गया होगा, खत्म हो गया, उसका पैसे खत्म हो गया। तो एवरेजिंग से बुरी कोई स्ट्रैटेजी नहीं है when it comes to stocks. Second, लोग ट्रेडिंग में भी एवरेजिंग करते हैं। फ्यूचर की पोजीशन ले रखी है, और मान लेते हैं गिरता जा रहा है तो एवरेजिंग करते जा रहे हैं, आपके लिए रखिए। यहाँ पर भी एक ना एक टाइम पे आप फंस जाओगे, आपका मार्जिन लगेगा। हाँ, लॉन्ग टर्म में यहाँ पर या फ्यूचर्स में या ऑप्शंस में बचने के कुछ ना कुछ रास्ते हैं। स्टॉक्स में it is very difficult. And averaging इंसान कब करता है? जब उसे लॉस हो रहा होता है, वरना एवरेजिंग करेगा ही क्यों। बट यही स्ट्रैटेजी एवरेजिंग की हम अपने फेवर में लेके जाएंगे। और मैंने बोला यहां पर ये वर्स्ट स्ट्रैटेजी है, इससे बुरी कुछ नहीं है, और आज हम इसे बेस्ट स्ट्रैटेजी बनाने वाले हैं। आप कहोगे ये कैसे होने वाला है? यही तो मैजिक है कि हम अपने आप को सिक्योर करना चाहते हैं, अपने पैसे को सिक्योर करना चाहते हैं, and we don't want to lose money. आप और मैं पैसा गंवाना नहीं चाहते, इसीलिए आप ये वीडियो देख रहे हो। तो स्टॉक्स में मैंने बोला कि स्टॉक आपका खत्म हो सकता है, वो ऑलमोस्ट जीरो हो सकता है। ऑलमोस्ट जीरो मतलब सौ रुपए का खरीदा था, हो सकता है एक रुपए का रह जाए, तो खत्म हो गया ना आपका पैसा। बट अगर आप इंडेक्स में invest करते हो तो इंडेक्स के जीरो होने के चांसेस ना के बराबर, वो नहीं होगा। तो क्या निफ्टी जीरो हो सकता है? निफ्टी फिफ्टी परसेंट गिर सकता है, सेवेंटी परसेंट गिर सकता है, बट क्या वो जीरो हो सकता है? द आंसर इज नो. शायद निफ्टी कभी जीरो नहीं होगा। इसी तरीके से इंडेक्स बहुत तरीके के हैं, एग्जाम्पल नैस्डैक का इंडेक्स है, और हमने लास्ट वीडियो में कई पॉपुलर ETFs की बात करी थी। तो etf का जीरो होना उतना ही इंपॉसिबल है जितना एक इंडेक्स का जीरो होना, क्योंकि हम इंडेक्स के etf को खरीद रहे हैं। तो हमारा जो etf, अगर हमने राइट ETFs खरीदे हैं तो एक चीज तो तय है कि लॉन्ग टर्म में इन ETFs को ऊपर जाना है। आपने वो डायलॉग सुना होगा ना कि लॉन्ग टर्म में इंसान हो चाहे Stock Market हो, जाना ऊपर ही है। तो लॉन्ग टर्म में ऊपर ही जाना है। तो ETFs को जब ऊपर ही जाना है तो इसके अंदर अगर आप एवरेजिंग करते हो तो यहां पर लॉन्ग टर्म में जाना ऊपर ही है, और गिरने पे खरीदने में प्रॉफिट ज्यादा आने के चांसेस ज्यादा है। तो हमने क्या करना है इसे हम अब स्क्रीन पर समझेंगे, और जैसे मैंने बोला था कि मैं आपको अब करके भी दिखाऊंगा, तो इसे आप स्क्रीन पर समझते हैं कि हम एवरेजिंग कैसे करने वाले हैं। एक बार मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा देता हूं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है कि हमने अपने पॉपुलर ETFs लिख लिया, आपके जो भी है। मैंने आपको बताया था कि कम से कम आप तीन ETFs का पोर्टफोलियो बनाओगे। हम तीन etf लेने वाले हैं। एग्जाम्पल के लिए नंबर वन गोल्ड हमें रखना है। गोल्ड क्यों रखना है? अगर कल को आप ट्रेडिंग के लिए इंटरेस्टेड हो तब भी, क्योंकि उसमें आपको हेजिंग मिल जाएगी, थोड़ा सा आपका पोर्टफोलियो हेज रहेगा। और दूसरी चीज वैसे भी हेज रहेगा कि अगर आप ट्रेड नहीं भी करना चाहते, सिर्फ investment करना चाहते हो, तो गोल्ड अगर आपके पास है और बाई चांस कभी मार्केट में क्रैश आया तो आपका, आपके पास एक सिग्निफिकेंट अमाउंट होगा, ऐसा नहीं होगा कि आपका कुछ नहीं बचा, है ना। दूसरा, आप एक, अ, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए चाह रहे हो, देखो मैं पर्सनली खुद जब investment करता हूँ तो मैं बेचने के बारे में नहीं सोचता, और मुझे लगता है investing का मतलब यही होता है। investing का मतलब होता है जब हम एक घर खरीदते हैं हम उसे बेचने के बारे में नहीं सोचते।
अगर आप बेचने के बारे में पहले ही सोच के कुछ खरीद रहे हो तो उसे ट्रेडिंग बोलेंगे, चाहे उसे आप लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग बोलो कि मैं छह महीने एक साल के बाद बेचूंगा। अगर आप कुछ भी आज खरीद रहे हो ये सोच के मैं तीन चार पाँच छह महीने बाद बेच दूंगा, तो फिर आप ट्रेडिंग कर रहे हो सर, फिर आप फिर तो उसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। बट जब आप investing कर रहे हो, investment का मतलब होता है आज के लिए मैं सिर्फ invest कर रहा हूँ, मैं आज बेचने के बारे में नहीं सोच रहा। इनफैक्ट जो भी आज मैं खरीद रहा हूँ, हो सकता है मैं कभी बेचूं ही ना, अभी तो मैं प्रॉफिट बुकिंग चाहते नहीं, हो सकता है मैं यही जो भी मैं आज अपना पोर्टफोलियो बना रहा हूँ मैं अपने आने वाली जनरेशन को देके जाना चाहता हूँ। आप हो सकता है अपने बच्चों के लिए investment कर रहे हो, या फिर आप सोच रहे हो दस साल बाद बीस साल बाद जब मेरे बच्चे बड़े हो जाएंगे तब उनके लिए पैसा काम आएगा। टोटली अप टू यू। हो सकता है आज से आपको पाँच साल के बाद घर बनवाना हो, बट अगर आपका कोई भी होराइजन investing का पाँच साल से कम है, फिर आप इक्विटी में investment मत कीजिएगा। मतलब पाँच साल से कम ना रिस्की हो जाता है, फिर आप रिस्की क्लास में investment बहुत कम करो अपनी। फिर आप ना डेट की तरफ ध्यान दो, बॉन्ड्स की तरफ ध्यान दो। मैं आपको एग्जाम्पल दे सकता हूँ, उसमें कई सारे एग्जाम्पल्स हैं। चलो एक एग्जाम्पल देके पहले दिखाता हूँ, उसके बाद आपको चीज़ें समझ आएंगी, ठीक है। तो अब हम स्क्रीन पर चलते हैं, यहाँ पर देखते हैं तो मैं आपको क्या दिखाना चाहता हूँ। अब मैं आपको स्क्रीन पर ना एक चीज़ सर्च करके दिखाऊंगा, इसे भी आप सर्च कर सकते हो, seven five four G S, और इसके आगे ईयर होता है, तो मैं ऐड करता हूँ। फिलहाल ये etf नहीं है, बट ये है क्या, इसे समझना ज़रूरी है। सो, इसका डेली टाइम फ्रेम पर लगाइए। आप क्या देखेंगे, ये ज़्यादातर ना एक रेंज में रहता है, तो आपको एक अपर बैंड और एक लोअर बैंड दिखता रहेगा इसका। इसे खरीदने के कई सारे तरीके हैं, बट फर्स्ट ऑफ ऑल समझते हैं ये है क्या। अब इसका etf से कोई लेना देना नहीं है, बट अगर आप चाहेंगे तो हम इसके ऊपर अलग से वीडियो बना सकते हैं। क्या होता है कि कई सारे लोगों के पास एक लमसम अमाउंट होता है, मान लीजिए उनके पास एक करोड़ है या पचास लाख है या दस लाख है, whatever the amount is. But अगर आपके पास एक बार में एक लमसम अमाउंट है तो आप उसे उठा के एकदम से रिस्की एसेट्स में नहीं डाल सकते। गवर्नमेंट सिक्योरिटी में क्या होता है, जो ये सेवन फाइव फोर है, बेसिकली ये सेवन पॉइंट फाइव फोर है, इतना आपको ईयरली इंटरेस्ट मिलेगा। अब आप कहोगे इसमें क्या बड़ी बात है, तो हमें एफडी में भी मिल सकता है, आप चाहो तो एफडी करा सकते हो, दैट्स ओके। बट एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, इट इज़ अ बॉन्ड जो कि आपका एक्सचेंज पे ट्रेड होता है। सॉरी indicators लगा दिए मैंने, तो ये हटा देते हैं, इसका इससे कोई लेना देना नहीं है अभी के लिए। अब आप इसे दो तीन तरीके से खरीद सकते हो। मान लेते हैं किसी के पास एक करोड़ रुपया है, उसने एक करोड़ का उठा के गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद ली। अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटी का प्राइस ऊपर जाएगा तो, तो एक फायदा होगा ही होगा, क्योंकि ये ट्रेड हो रहा है। पॉइंट नंबर टू, अगर आपके पास गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है तो आपको आपके अकाउंट में लगभग साढ़े सात परसेंट का इंटरेस्ट मिल जाएगा, वो अकाउंट में क्रेडिट होता है। तो जो इंटरेस्ट की रेट होगी उससे लगभग पंद्रह एक दिन के अंदर अंदर आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है इंटरेस्ट का अमाउंट। तो ये एक एग्जाम्पल है गवर्नमेंट सिक्योरिटी का, जहां पे भी जीएस लिखा हो, जीएस का मतलब है government security, it is kind of a loan.
तो ये हमें कब खरीदना है? अगर आपको ऐसा लगता है यार मेरा होराइजन बहुत कम है, तो ये एक चीज़ है। ऐसे बहुत सारी और भी चीज़ें, आप बॉन्ड्स में और भी चीज़ें खरीद सकते हो, म्यूचुअल फंड्स भी हैं, उसमें भी आपको डेट म्यूचुअल फंड्स में आप investment कर सकते हो। आप ये समझो कि अगर मेरे पास ड्यूरेशन कम है, आपको ऐसा लगता है कि भाई मेरे को जो टाइम होराइजन है investment का वो एक साल, दो साल, तीन साल कुछ इस तरीके से है, तो अगर आप अपना पैसा रिस्की एसेट क्लासेस में डालेंगे तो प्रॉब्लम क्या हो सकती है? हो सकता है इस एक दो तीन साल के अंदर मार्केट परफॉर्म ना करे, उल्टा हो सकता है करेक्ट हो जाए। तो अगर मार्केट करेक्ट हुई तो आपका नुकसान हो जाएगा, और हम क्या नहीं चाहते कि आपका नुकसान हो। पर लॉन्ग टर्म में ये जो रिस्की है ना, इनकी रिटर्न्स एक नेक्स्ट लेवल होती है, फिर वो साढ़े सात परसेंट कुछ नहीं। बट बात यह है कि कम से कम आप इन्फ्लेशन से प्रोटेक्टेड हो, you are getting some interest. अब इसे खरीदने का एक और तरीका भी क्या होता है कि अभी जो मैं आपको स्ट्रैटेजी बताऊंगा उस स्ट्रैटेजी के अकॉर्डिंग भी आप इसमें इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हो, तो वो आपकी चॉइस है, क्योंकि यहाँ पे भी आपको रेड और ग्रीन कैंडल्स तो दिख ही रही है, मतलब प्राइस ऊपर और नीचे तो जा ही रहा है। तो क्या क्या कर सकते हैं उसे समझते हैं। तो अभी के लिए मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी हटा रहा हूँ। चलो पहले etf समझते हैं, सीधा काम पर आते हैं। तो etf यहाँ पर समझने के लिए हम शुरू करते हैं यहाँ से, ठीक है। अभी आपको क्या दिख रहा है, ये एच डी एफ सी का etf है स्मॉल कैप का। सो यहाँ पर ये वन फोर्टी थ्री रुपीज़ का है। इंपॉर्टेंट क्या है इसे देखते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि आज ये कितना डाउन है। तो हमने बोला था आप एक etf की वॉच लिस्ट बना लेना, तो एक बार में दिख जाएगा कि आज क्या खरीदना है। मैं तो ये सब कुछ ही खरीदता हूँ, बट आपको तो सिर्फ तीन etf इनिशियली खरीदने चाहिए। तो अगर हम सबसे पहले गोल्ड की बात करें कि आज गोल्ड बढ़ा हुआ है डाउन है, तो क्या होगा, जहां पर माइनस लगा होगा, जैसे यहाँ पे माइनस है, इसका मतलब आज ये डाउन है। तो गोल्ड etf is minus zero point two zero, और वो कितने परसेंटेज में डाउन हुआ, 0.32। अब मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ, मैं पर्सनली क्या करता हूँ, मैं जाऊंगा और इसे जाके बत्तीस हज़ार रुपये का खरीद लूंगा। मैं आपके सामने खरीद के दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे बाय करूंगा और बेसिकली मैं आपको ये भी दिखाता हूँ, मेरे फ़ोन में ना अलार्म लगा है खरीदने का। आज हम थोड़ा सा लेट हो गए, अदरवाइज मैं इसे दो बजे शार्प खरीदता हूँ। तो मेरे फ़ोन में दो अलार्म्स हैं, एक मंडे टू फ्राइडे का दो बजे का है और एक मंडे टू फ्राइडे का तीन बजे का है। मुझे पूरे दिन स्क्रीन नहीं देखनी, सो, मुझे पूरे दिन कोई मतलब नहीं है निफ्टी कहाँ जा रही है, बैंक निफ्टी कहाँ जा रहा है, कोई मतलब नहीं है। investing का टाइम दो बजे, ट्रेडिंग का टाइम तीन बजे सेट कर दिया। आप अपना कोई भी टाइम सेट कर सकते हो, मुझे ये सूट करता है। तो अभी 0.32 डाउन है। मैं यहाँ पर देख के नीचे देखो, रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड मार्जिन आ जाएगा कि आपको कितनी क्वांटिटी खरीदनी है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो तकरीबन अगर मैं एक हज़ार क्वांटिटी खरीदता हूँ तो वो कितने की आ रही है, वो आ रही है सिक्सटी टू थाउजेंड की। तो मुझे तो चाहिए बत्तीस हज़ार का, तो लगभग 515 क्वांटिटी के अंदर बत्तीस हज़ार के आसपास का माल आ जाएगा। आप चाहो तो लिमिट ऑर्डर डाल सकते हो, मैं मार्केट पे ही लेना चाहता हूँ अभी के अभी। रिव्यू किया, सबमिट किया, खरीद लिया, ठीक है, कंप्लीट हो गया। मेरे फ़ोन में भी नोटिफिकेशन आ गई, तो <clears throat> ये हमने खरीद लिया। इसी तरीके से यहाँ पर देखते हैं दूसरा कौन कौन से etf है, मैं तो सारी खरीदूंगा। तो क्योंकि ये मेरे ETFs की स्ट्रैटेजी यही है, जितना परसेंट डाउन होगा, अब मैं आपको अपना हिस्सा बाद में बताऊंगा कि मैंने छब्बीस हज़ार क्यों लिया। जैसे कि यहाँ पे zero point two six down है, तो मैं इसे जाऊंगा यहाँ पर और इसे छब्बीस हज़ार का खरीद लूँगा। तो डेफिनेटली मुझे देखना पड़ेगा छब्बीस हज़ार में कितनी क्वांटिटी आ रही है, तो लगभग आएगी एक सौ अस्सी, वन एट्टी फोर, ओके, तो लगभग one eighty two, one eighty four, one eighty two quantity आ गई। मैंने इसे जाके रिव्यू किया और इसे मैंने सबमिट कर दिया, ये मेरा कंप्लीट हो गया। तो मैंने अभी स्मॉल कैप etf खरीद लिया। इसी तरीके से निफ्टी बीस, ये ज़्यादा डाउन है ही नहीं, ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो डाउन है, तो मतलब आज मैं इसे नहीं खरीदूंगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, फैंग बढ़ा हुआ है तो फैंग मैं नहीं खरीद सकता, ज़ीरो पॉइंट थ्री नाइन परसेंट बढ़ा हुआ है। यहाँ पे जो नैस्डैक है वो बढ़ा हुआ है, हम नहीं खरीद सकते, हमने ये खरीद ली है। और मैं यहाँ पे मिड कैप का जो देखता हूँ etf, ये भी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स डाउन है, so it is also nothing, मतलब आप ज़्यादा से ज़्यादा छः हज़ार रुपये का खरीद लो इसे। मैं आपको ये भी, ये देखो चेंज होता रहता है, तो अगर अब ये ज़ीरो पॉइंट वन सेवन हो गया तो मैं इसे सेवनटीन थाउजेंड का खरीदने वाला हूँ, बट वो प्राइस भी चेंज हो रहा है, तो वो प्राइस के हिसाब से आप लिमिट ऑर्डर लगा सकते हो कि अगर आप सेवनटीन थाउजेंड का खरीदोगे तो कब खरीदोगे। एग्जाम्पल अभी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स डाउन है, मैं बाय पे जाऊँगा, तो अब मैं मार्केट ऑर्डर प्लेस नहीं करना चाहता, मैं लिमिट ऑर्डर प्लेस करना चाहता हूँ। तो मैं फाइव टू पे खरीदूंगा तब जब वो आ, मैं छः हज़ार का खरीद रहा हूँ, तो यहाँ पे छः हज़ार का कितने का आएगा लगभग, ये आना चाहिए आपका, तो छः हज़ार रुपये में लगभग आप देख रहे हो तीन सौ चालीस के आसपास क्वांटिटी आ रही है। इसे एग्जैक्ट सिक्स कर देते हैं, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे लिमिट ऑर्डर लगा के रिव्यू किया, सबमिट कर दिया, छोड़ दिया और मुझे मिल भी गया। तो लिमिट ऑर्डर पे भी मुझे छः हज़ार रुपये में ये मुझे मिल चुकी है। सो, अभी हमने किया क्या है, मैंने आपको खरीद के दिखाया है कि किस तरीके से हम ETFs को खरीदते हैं। आप इसे, मैंने डेस्कटॉप पे किया, आप इसे मोबाइल में भी कर सकते हो, इट इज़ सेम. अब हमारी स्ट्रैटेजी को समझते हैं, अभी हमने किया क्या और इससे होगा क्या। अगर आप देखेंगे तो हमने सिर्फ उन ETFs को खरीदा जो आज नेगेटिव थे, जो आज डाउन थे, उन्हें हमने नहीं खरीदा जो बढ़े हुए थे। तो बढ़े हुए को हमने इग्नोर कर दिया। बट आपने एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखी होगी, मैंने परसेंटेज के हिसाब से बाय किया। अब मेरी परसेंटेज क्या है मैं आपको वो समझाना चाहता हूँ। मैं बेसिकली क्या करता हूँ कि अगर एक परसेंट कोई etf डाउन होता है तो मैं उसे एक लाख रुपए का खरीदता हूँ।
आप अपने लिए रूल चेंज कर सकते हो। आप ये बोल सकते हो कि अगर कोई एक etf एक परसेंट डाउन होगा तो उसे मैं दस हज़ार का खरीदूंगा। डिपेंडिंग, अब मैंने आपको यहाँ पर बताई थी कि मैं आपको दो स्ट्रैटेजीज बताऊंगा। ये पहली स्ट्रैटेजी है जहां पर आप क्या करते हो उसे समझने की जरूरत है, इसे समझो। दो तरीके के लोग हो सकते हैं। एक वो हो सकते हैं जो कहेंगे जी मुझे हर महीने एक फिक्स्ड अमाउंट ही invest करना है, वो पाँच हज़ार हो सकता है, वो दस हज़ार हो सकता है, वो दो हज़ार हो सकता है, वो एक लाख हो सकता है, कुछ भी अमाउंट हो सकता है जो आपको मुझे हर महीने सिर्फ एक हज़ार रुपये invest करने हैं या मुझे एक हर महीने सिर्फ पाँच हज़ार invest करने हैं, वो भी चलेगा। कुछ लोग इस तरीके से हो सकते हैं जो कहेंगे यार हमारे पास एक लमसम अमाउंट पड़ा हुआ है, मान लेते हैं वो दस लाख रुपए है और हमें ये मार्केट में धीरे धीरे करके invest करना है, बट इसमें हमें रिटर्न्स आनी चाहिए। तो ये वाली स्ट्रैटेजी ये फिक्स वालों के लिए नहीं है, ये लमसम में चलेगी। ये आपको लगता है कि आपके पास कुछ ऐसे बिजनेस है जिससे आपको रेगुलरली कैश फ्लो आ रहा है और वो डेफिनेटली आपको उससे ऐसा लगता है कि मैं दस हजार या एक लाख रुपए invest कर सकता हूं अगर वो etf गिरा तो। एग्जाम्पल के लिए आपको इस चीज के लिए प्रिपेयर्ड होना पड़ेगा कि मार्केट मैक्सिमम कितना करेक्ट हो सकती है, इसे समझ के चलना। मार्केट मैक्सिमम दस परसेंट नहीं, बीस परसेंट नहीं, पचास परसेंट भी नहीं, सत्तर परसेंट तक करेक्ट हो सकती है। ये आपको दिमाग में लेके चलना है। इसका मतलब क्या, अगर मैं एवरेजिंग कर रहा हूं तो मेरा etf भी लगभग सत्तर परसेंट कर सकता है। आप कहोगे तो वर्स्ट केस में होगा, ऐसे ऐसे वर्स्ट केस के हिसाब से नहीं चलेगा। अगर आप इस स्ट्रैटेजी को फॉलो कर रहे हो और आप कोई भी अमाउंट सेलेक्ट कर रहे हो तो मेरे दिमाग में क्लियर है कि अगर मार्केट सत्तर परसेंट करेक्ट होगी तो ये मेरे दिमाग में क्लियर है कि मुझे वो etf जिसमें मैं investment कर रहा हूं वो मुझे सत्तर लाख का खरीदना पड़ेगा। और ये पैसा या तो आपके पास लमसम में लिक्विड होगा या आपको पता है कि ये पैसा आप अरेंज कर सकते हो। सो, अगर आपके दिमाग में ये चीज़ क्लियर है तभी आप इसमें जाना। अगर एग्जाम्पल आप दस हज़ार चूज करते हो तो etf अगर सेवेंटी परसेंट गिर जाएगा तो आपको सेवन लैक्स का खरीदना पड़ेगा, तब तो आपकी एवरेजिंग वाली स्ट्रैटेजी सुपर वर्क करेगी। क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूं मार्केट कभी ना कभी सत्तर परसेंट गिरे। आप कहोगे यस, आपके एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो पे तो फर्क पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए मेरा कुछ भी एक्स अमाउंट का एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो है, ये एक्स अमाउंट का एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो सत्तर परसेंट डाउन आ जाएगा, बट मुझे एवरेजिंग कितनी सॉलिड मिलेगी कि ये जब गिर रहा होगा तो मैं हर डिप पे खरीद रहा हूँ। और यहां पर भी जो कहते हैं ना मार्केट का बॉटम हम नहीं पकड़ पाए, जब मार्केट अपना बॉटम बनाएगी यहां पर भी मेरी बाय होगी। और जितनी जल्दी मार्केट, मैंने आपको एक रूल बताया था, markets always crash and markets always bounce back. ऐसे क्रैश के बाद वी शेप रिकवरी भी आती है। तो ये जो खरीदने का मौका है ना, ये सिर्फ तभी मिल सकता है जब मार्केट गिरे। सो मैं चाहता हूं कि क्रैश आए, क्योंकि अगर क्रैश आएगा तभी तो हम सस्ते में खरीद पाएंगे। That's the best time to invest. और आपको मैं बता रहा हूं, अगर आप मार्केट में हो गए तो आपको बहुत बार करेक्शंस और बहुत बहुत बार तो नहीं, बट यस लाइफ में एक दो तीन बार आपको अच्छे वाले क्रैशेस मिलेंगे। उस टाइम पे डरना नहीं है, invest करना ये ज़रूरी है, क्योंकि आपको ना लॉजिक क्लियर होना चाहिए कि अगर आप ETFs में invest कर रहे हो तो लॉन्ग टर्म में ETFs will go up, इसीलिए हम यहाँ पे एवरेजिंग कर रहे हैं। तो अब होता क्या है, जब भी कोई एग्जाम्पल के लिए कोई भी stock या etf कभी ऐसे ऊपर नहीं जाता और कभी ऐसे नहीं गिरता, तो जब ऐसे ऊपर नहीं जाता तो कैसे जाता है? वो ऊपर जाएगा, एक हाई बनाएगा, फिर वो नीचे आएगा, बट इसे हम बोलेंगे हायर लो, फिर इसके बाद ऊपर जाएगा जिसे हम बोलेंगे हायर हाई, और फिर वो जाके बनाएगा एक हायर लो, और फिर इसी तरीके से चलता रहेगा। और आप देखेंगे यहां वाले पॉइंट से इस वाले पॉइंट में अगर आप एक स्ट्रेट लाइन लगा देंगे तो आप देखेंगे आपका प्राइस ऊपर तो जा रहा है। अब इंपॉर्टेंट क्या है कि हर बार लो पे हमने बाइंग करी हुई है, तो हमारी एवरेज, जो हमारी एवरेज बाइंग कॉस्ट है वो हमेशा कम आएगी। तो जहां पर लोगों को 10% 15% का रिटर्न आ रहा होगा, वहां पर आपको कुछ एक्स्ट्रा पॉजिटिव रिटर्न आ रहा होगा, क्योंकि आप हर बार लोस पर खरीदते जा रहे थे। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको एवरेजिंग का कॉन्सेप्ट समझना है। अब हम एक और बढ़िया काम क्या कर रहे थे कि ये तो आपने समझ लिया कि हम लो पे खरीद रहे हैं, बट आप देखो हम प्रोपोर्शनेट के हिसाब से खरीद रहे थे। मार्केट ऊपर गई, आपने नहीं खरीदा, बट मार्केट यहां से 2% नीचे आ गई, आपने यहां पर बाय किया। अब मार्केट ऊपर गई, आपने नहीं खरीदा, मार्केट नीचे गिरी, मान लीजिए फिर से 2% गिर गई, आपने फिर खरीद लिया। अब मार्केट ऊपर गई, आपने नहीं खरीदा, मार्केट यहाँ पे थोड़ी सी गिरी, आपने थोड़ा सा खरीदा, फिर मार्केट थोड़ी सी गिरी, फिर आपने थोड़ा सा खरीदा, फिर मार्केट ज्यादा गिरी, तीन, तीन परसेंट गिर गई एग्जाम्पल, तो आपने फिर बहुत ज्यादा खरीद लिया। अगर मार्केट में आप प्रपोर्शन के हिसाब से चलोगे, यहां से मान लेते हैं फिर गिर गई, तो आप परसेंटेज के हिसाब से खरीद रहे हो। सो मैं परसेंटेज रूल फॉलो करता हूं, जितना परसेंट गिरी, अगर ऐसे ऊपर जा रहा था तो यहां पर ज्यादा नहीं गिरा, 0.5% गिरा, यहां पर 0.3% गिरा, यहां पर 0.2% गिरा, तो हम उस प्रपोर्शन के हिसाब से खरीद रहे थे। बट यहां से अगर 5% गिर गया तो हमने प्रपोर्शन के हिसाब से खरीदा। सो हम इसीलिए परसेंटेज के हिसाब से खरीदने को बेटर बोल रहा हूं मैं। तो आप ये देखिएगा, ये इंपॉर्टेंट था जो मैंने लास्ट आपको डिस्कस किया था कि अगर मार्केट 70% तक गिर सकती है तो आप कोई भी अमाउंट 1% के लिए invest कर रहे हो तो वो किस तरीके से होना चाहिए कि 70% अगर गिर गई तो क्या मैं 70,000 का खरीद सकता हूं? आप कहोगे हाँ 70,000 का खरीद सकता हूं। क्या मैं 7 लाख का खरीद सकता हूं? आप कहोगे हाँ यार चल 70% गिर गई तो 7 लाख का एक etf है सर। अगर आप 3 etf रख रहे हो तो गोल्ड तो नहीं गिरेगा। 2 etf इंटू 2 आपको 14 लाख रुपीस क्या आप investment कर पाओगे? अगर आपने 70,000 सोचा है तो क्या आप 1,40,000 invest कर पाओगे? अगर आप इससे कम investment कर पाओगे तो फिर आपके लिए परसेंटेज वाला रूल नहीं जाएगा। तो इससे कम में कुछ भी नहीं हो सकता। आपको 1% के हिसाब से अगर 10,000 रुपए invest करना है या फिर एक हज़ार रुपये invest करना है, इससे कम तो आप क्या ही करोगे। तो अगर एक परसेंट गिरने पे एक हज़ार का खरीदोगे तो सेवेंटी परसेंट गिरने पे आपको सेवेंटी थाउजेंड का invest करना पड़ेगा। और दो etf दोनों गिर सकते हैं क्योंकि आप रिस्की एसेट्स में invest कर रहे हो, तो एक लाख चालीस हज़ार रुपये होने चाहिए। अगर आपके पास मैक्सिमम इतना है तो तो आप इसे सोचो, वरना फिर इसे मत सोचो, क्योंकि पैसे होने ज़रूरी हैं। और उसके हिसाब से अगर जैसे मैंने बोला कि मैंने जिस प्रोपोर्शन के हिसाब से खरीदा, अगर आपको उसे फॉलो करना है तो सेवेंटी परसेंट गिरने पे हो सकता है आपको सत्तर लाख का खरीदना पड़े। तो जो मैक्सिमम के हिसाब से अगर प्रिपेयर्ड रहोगे तो बिल्कुल सही है। सो हमें ना दिमाग की शांति चाहिए कि यार गिर रही होगी ना तब ये दिमाग में नहीं और अब मैं क्या करूं, जो मेरा है वो मैं बेच दूं। अरे अगर आपके पास लिक्विडिटी है तो बहुत ही बढ़िया। अब देखो जो मैंने आपको गवर्नमेंट सिक्योरिटी बताई थी वहां पे क्या हेल्प करेगी। अब आप कहते हो चलो मेरे पास आज ये अमाउंट है, मेरे पास एक लाख चालीस हजार रुपये पड़ा हुआ है या फिर चौदह लाख रुपए पड़ा हुआ है, अब मैं उसका क्या करूं? आप देखिए अगर मैं स्क्रीन पर चलूं एक बार दोबारा से, तो मैंने आपको जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी दिखाई थी, आप देखो हमें ना इंपॉर्टेंट क्या है, माइंड को ना स्टेबल रखना है यार। लोग माइंड को स्टेबल नहीं रख पाते, क्योंकि आपने सुना होगा कि stock market में ना साइकोलॉजी बहुत काम करती है और लोगों की साइकोलॉजी ही सबसे ज़्यादा खराब जब होती है तब वो गलत डिसीजंस लेते हैं। अगर आप गवर्नमेंट सिक्योरिटी को आज मान लीजिए जो भी आपके पास लमसम अमाउंट है, आपने देखा यार मेरे को चौदह लाख रुपए चाहिए होगा, मैंने चौदह लाख की गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद ली। अब जैसे जैसे etf डाउन होते जा रहे हैं, आप गवर्नमेंट सिक्योरिटी से उतना उतना पैसा निकाल रहे हो और उसके हिसाब से आप ETFs खरीद रहे हो। तो अगर मार्केट किसी दिन बहुत बुरी तरीके से गिरती है, मैं आपको ये बता दूं, थोड़ा सा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल चलता है, अगर मार्केट गिरेगी तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी का रेट भी बढ़ जाएगा। ये थोड़ा सा आपको बताना जरूरी है। तो हम यहाँ पर भी हेज हैं। और गोल्ड का रेट तो मैंने आपको बताया, अगर मार्केट गिरेगी तो गोल्ड के बढ़ने के चांसेस होते हैं, तो गोल्ड बढ़ेगा, हेज है ये। तो अगर आपके पास जो भी लमसम अमाउंट है, एग्जाम्पल के लिए आपने गवर्नमेंट सिक्योरिटी में पैसा डाल दिया, इसका ब्याज तो मिलेगा ही मिलेगा, ब्याज मुझे मिलेगा। इसे खरीदने के दो तरीके हैं, या तो मैं एक बार में लमसम खरीद लूँ और भूल जाऊँ, इसके प्राइस फ्लक्चुएशन पे ज़्यादा ध्यान मत दो क्योंकि ये बहुत ही कम रेंज में मूव होता है। अगर आप देखोगे तो अगर मैं इसकी लो रेंज पकड़ूँ, डेली टाइम फ्रेम पर देखो, अगर मैं इसकी लो रेंज पकड़ूँ तो ये आ रही है तकरीबन एक सौ एक रुपये, तो एक सौ एक से लगभग नीचे नहीं जा रही। और अगर मैं अपर रेंज पकड़ूँ तो एक सौ पाँच, एक चीज़ एक सौ एक से एक सौ पाँच के बीच में मूव कर रही है, यही इसकी एक रेंज है। अब आप इसमें क्या कर सकते हो, एक और चीज़ कर सकते हो, खैर वो मैं कर लेता हूँ तो मैं आपको बता देता हूँ कि मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी को भी है ना खरीदता रहता हूँ, बट ये खरीदते कैसे हैं हम, आज ये बढ़ी हुई है मैं नहीं खरीद रहा, बट zero point one one percent पे मैं ग्यारह हज़ार का नहीं खरीदूंगा अगर डाउन जाएगी। डेफिनेटली अगर मेरे को एक बड़ा अमाउंट लगाना है तो मैं थोड़ा ज़्यादा खरीद लूँगा। तो आप गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को यूज़ कर सकते हो, इसमें अपना मैक्सिमम पैसा रखो और जैसे जैसे etf जो डाउन आ रहा है इसे बेच दो और यहाँ से निकाल, इसमें investment करते रहो, तो आपका पैसा भी सिक्योर्ड रहेगा और आप जो बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी है, एवरेजिंग की स्ट्रैटेजी है, उसे यूज करते रहोगे। और जैसे जैसे आप एक्स्ट्रा पैसा कमा रहे हो और गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद लेना। और etf में भी आप investment कर ही सकते हो, हो सकता है आपको इसे बेचना ही ना पड़े, आप पैसे कमा रहे हो हर महीने, आप etf उससे खरीद पा रहे हो। अब आ जाते हैं दूसरी स्ट्रैटेजी पे। अब वो दूसरी स्ट्रैटेजी क्या है उसे समझते हैं। एक तो हमने बोला परसेंटेज वाइज, तो मैं दोबारा से लिख रहा हूं, जो मैं करता हूं वो मैं करता हूं परसेंटेज वाइज, जितना परसेंट गिरेगी उस परसेंट के हिसाब से खरीदूंगा। और जो मैक्सिमम परसेंटेज है मेरे दिमाग में क्लियर, वो होना भी चाहिए कि मार्केट 70% तक करेक्ट हो सकती है, तो मेरे पास 70% तक का फंड होना चाहिए जिससे मैं जो कहते हैं ना लीस्ट बॉटम है वहां पर भी माल खरीद पाऊं, मजा आएगा उसमें, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट मेथड। अब हम सेकंड मेथड की बात करते हैं। ये हो गया सेकंड मेथड। तो सेकंड मेथड में हम क्या करने वाले हैं, हम अगेन करेंगे यही बाय ऑन डिप ही करेंगे। हमें पता है etf ऊपर जाएंगे, बट अब यहां पर ये उन सब लोगों के लिए बहुत बढ़िया है जो हर महीने एसआईपी करते हैं, एक फिक्स्ड इनकम वो कमा रहे हैं और वो कहते हैं जी हम एक फिक्स्ड अमाउंट निकाल सकते हैं, तो ये एसआईपी से बेटर हो सकता है। क्यों हो सकता है, बड़े ध्यान से समझना इस चीज़ को। एग्जाम्पल के लिए हम कहते हैं जी महीने में हम बीस हज़ार रुपये invest कर सकते हैं, बहुत बढ़िया। मार्केट महीने में कितने दिन खुलती है, एग्जाम्पल बीस दिन खुलती है, तो आप रोज का एक हज़ार रुपये invest करोगे, ठीक है, आप रोज का एक हज़ार रुपये invest करोगे। हमारे पास तीन etf है, तो आप कहते हो जी एक मेरे पास गोल्ड है और आपके दो आपके चॉइस के हैं, ए और बी, जो भी आपने ले लिया, जो भी आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो। तो अगर गोल्ड एक परसेंट डाउन होगा तो आप उसे यहां पे ना परसेंटेज हट गया। अब मुझे सिर्फ देखना है कि आज डाउन है या आज अप है। तो बेसिकली जो भी चीज डाउन होगी आप उसे खरीद लोगे बिना कुछ सोचे समझे। यहां पर जैसे एक हज़ार डिवाइड बाय हम थ्री करेंगे तो तीन सौ तैंतीस रुपये आ जाएगा, तो लगभग तीन सौ रुपये के आसपास का आप यहां पर जाके खरीद लोगे। वो तीन सौ पचास भी हो सकता है, थोड़ा बहुत पैसा आप ऊपर नीचे डाल ही पाओगे। तो तीन सौ से साढ़े तीन सौ के बीच में जो भी आपका आ रहा है, आपने उसे एग्जाम्पल के लिए तीन सौ तीस रुपये का जाके यहाँ पे खरीद लिया और यहाँ पे तीन सौ तीस का खरीद लिया। बट आपको याद रखना पड़ेगा इसके लिए जो पॉजिटिव हुआ था ये मेरे आज तीन सौ तीस रुपये बच गए हैं। अब अगले दिन क्या होता है, अगेन ये डाउन होता है, ये भी डाउन होता है, ये भी डाउन होता है, एग्जाम्पल के लिए। तो आप इसे अब तीन सौ तीस की जगह छह सौ साठ रुपये का खरीदोगे, इसे तीन सौ तीस का और इसे तीन सौ तीस का। तो आपको बस ध्यान रखना पड़ेगा कि लास्ट टाइम मैंने किसे कितने का खरीदा था। आप इसके लिए चाहो तो अपने लिए एक एक्सेल बना सकते हो, बाकी इतना भी मुश्किल नहीं है, ठीक है। बट आप एक फिक्स्ड अमाउंट जो है हर एक सिक्योरिटी के अंदर जो भी आप खरीद रहे हो, जो भी आप etf खरीद रहे हो, उसे आप फिक्स्ड अमाउंट से खरीद रहे हो, तो आपका ऑन एन एवरेज महीने के बीस हज़ार ही लगेंगे, बट हो फिर भी वही रहा है कि आप हर एक डिप पे ही खरीद रहे हो। बस इसमें और उसमें फर्क क्या था कि इसमें एक फिक्स्ड अमाउंट जा रहा है, अगर करेक्शन बड़ी भी है तब भी मैं एक छोटा अमाउंट ही invest कर पाऊंगा, और करेक्शन अगर छोटी सी थी हर करेक्शन के ऊपर मैं एक फिक्स्ड अमाउंट ही एसेट कर invest कर पाऊंगा। एवरेजिंग फिर भी हो जाएगी, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट रिटर्न परसेंटेज वाले में आपको बेटर आएंगे। आप बैक टेस्ट कीजिएगा, आप निफ्टी बीस पर बैक टेस्ट कीजिए इसे पिछले पांच साल के लिए, और फिर आपका क्या रिजल्ट आता है दोनों ही तरीकों में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इससे मुझे पता लगेगा कि आप कितना ध्यान दे रहे हो, कितने ध्यान से चीज़ों को समझ रहे हो। तो I think आज की वीडियो में मैंने आपको काफ़ी कुछ बताने की कोशिश करी है। हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, investment की स्ट्रैटेजी बड़ी सिंपल सी है। आप स्क्रीन पर जाओगे, आपकी जो भी आपने अपने लिए वॉच लिस्ट बनाई है, और ये ETFs के ऊपर हम क्यों investment कर रहे हैं, क्योंकि हमें अल्फा प्रोड्यूस करना है, वो ध्यान रखना। तो आप देखोगे जी कोई भी etf जो डाउन है आप उसे खरीद लोगे, जिस भी प्रोपोर्शन के हिसाब से वो डाउन होगा, ठीक है। अगर वो बड़े हुए हैं तो आप उसमें investment आज के लिए नहीं कर रहे हो, उसे आपने अवॉइड कर दिया, उसे अगले दिन के लिए कर रहे हो। जितना परसेंट, जैसे 0.15 डाउन हो गया अभी, अगर मैं इस अभी दो बज रहे होते तो एक अपना फिक्स टाइम रखना कि रोज मैं इसी टाइम पे investment करता हूँ, तो वो दो बजे हो सकता है, वो तीन बजे हो सकता है, आपकी चॉइस है। तो एग्जाम्पल वो तीन बजे है, दो बजे है, तो दो बजे आपने देखा ये 0.15% डाउन है, आपने एक लिमिट ऑर्डर मार दिया पंद्रह हज़ार रुपये का, या आपकी जो भी investment आपके हिसाब से आ रहा है, और या फिर आपने प्लस जो भी देखो है कितने का, वन फोर्टी थ्री रुपीज़ का है, तो लगभग दो etf आ जाएंगे मेरे तीन सौ रुपये के आसपास में। तो मैंने इसे दो etf जाके यहाँ पे खरीद लिए। अगर आज गोल्ड डाउन था, अगर मैं फिक्स्ड वाले में हूँ कि मुझे फिक्स खरीदना है, तो गोल्ड etf sixty two rupees का है, तो लगभग आपके पाँच etf आ जाएंगे तीन सौ रुपये के आसपास में, तो आप पाँच etf एक बार में खरीद लोगे थ्री हंड्रेड रुपीज़ में। तो ये बहुत सस्ते होते हैं, लॉन्ग टर्म में इनमें पैसा बनता है। और सबसे बड़ी बात क्या है, जब आप बाइंग ऑन डिप इसमें करोगे तो लॉन्ग टर्म में आपका पोर्टफोलियो ग्रीन रहेगा। आपको इस पूरी वीडियो से क्या समझ आया, इसकी एक समरी, कई सारे नए लोग होंगे उनके लिए मिल जाएगी एक समरी, आप कमेंट्स में लिखिएगा, और आप ये भी बताइएगा इस वीडियो में आपको सबसे अच्छा क्या लगा। और अगर एक्चुअल में आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग इधर उधर के स्टॉक्स में invest करते रहते हैं, दस स्टॉक्स में invest करते हैं, पाँच चलते हैं, पाँच बिल्कुल नहीं चलते। बट ETFs में अगर आप पाँच ETFs में investment करोगे तो आपको दिखेगा कि लॉन्ग टर्म में पांचों आपको पॉजिटिव रिटर्न्स दे रहे हैं। सो लॉन्ग टर्म में पैसा बनाना आज शायद आपको समझ आया होगा। स्ट्रैटेजी अच्छी लगी तो शेयर कर दीजिए, अपना प्यार देने के लिए आप लाइक कर सकते हैं। हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। अगर आपके पास अभी तक Demat Account नहीं है, आप फ्री में जाके अपना Demat Account खुलवा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। Share this video to spread the awareness. In fact बहुत सारे ऐसे डीमेट प्लेटफॉर्म्स हैं जो आपको रेफर अर्न पे भी अच्छा पैसा दे रहे हैं। Do check out कि वो कितना पैसा दे रहे हैं, लगभग 500 से 700 रुपये आपको पर रेफरल का मिल जाता है। सो आप जाके अपना Demat Account खुलवा सकते हैं। investing शुरू कीजिए, लॉन्ग टर्म के लिए इससे बढ़िया कुछ नहीं होता। और कंपाउंडिंग आपके फेवर में कैसे काम करेगी, इनफैक्ट आप और क्या-क्या Stock Market में कर सकते हो टू मेक बेटर रिटर्न्स, उनके ऊपर आपको आने वाली वीडियोस मिलने वाली हैं। तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, इससे आने वाली वीडियोस आप मिस ना करें। ये सीरीज आपको कैसी लग रही है ये भी आप कमेंट्स में बता सकते हैं। So see you in the next video, till that time you go self made and जय हिंद।